Hi students, so welcome to Amplify Learning YouTube channel. And इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं क्लास 10 मैथमेटिक्स का चैप्टर locus. बहुत से बच्चों का रिक्वेस्ट था कि सर locus बहुत टफ लग रहा है, समझ में नहीं आ रहा है। सो फाइनली इस चैप्टर के ऊपर वीडियो आ गया है। सो locus की बात करें या लोकाई की बात करें, दोनों एक ही चीज़ होती हैं। locus हम सिंगुलर वर्ड के लिए यूज़ करते हैं एंड लोकाई यहाँ पे उसी का प्लूरल वर्ड है या प्लूरल फॉर्म है। सो, यहाँ पे हमें इस चैप्टर में क्या क्या चीज़ें पढ़नी है उसकी बात कर लेते हैं। सो क्लास 10 ICSE के सिलेबस में locus एक बार फिर से है एंड locus का हमें Definition देखना है कि ये क्या होता है, फिर इसके meaning की बात करेंगे, सेम ही चीज़ हो गई। एंड then इससे रिलेटेड कुछ Theorems हैं यहाँ पे, उनकी बात हम करेंगे। एंड बेसिकली जो हमें यहाँ पे करना है इस चैप्टर में वो है कंस्ट्रक्शन। ये तुम्हारा कंस्ट्रक्शन के ऊपर बेस्ड चैप्टर है। सो इसीलिए कंस्ट्रक्शन करने के लिए जो सामान यहाँ लगता है वो सारा का सारा मैंने इकट्ठा करके रखा हुआ है। जैसे कि हमें पेंसिल की जरूरत पड़ेगी, हमें इरेजर चाहिए होगा, रूलर चाहिए होगा एंड ऑल्सो हमें एक कंपास चाहिए होगा जिसकी मदद से हम यहाँ पे कंस्ट्रक्शन करेंगे। एंड हमें यहाँ पे प्रोट्रैक्टर का यूज़ नहीं करना है तो इसलिए मैंने उसको लिया भी नहीं है। कई बच्चे क्या करते हैं प्रोट्रैक्टर से एंगल मेजर करके बना देते हैं, बट वो गलत तरीका है। हमें यहाँ पे स्केल का, कंपास का और पेंसिल का ही सिर्फ यूज़ करना है। और हाँ, इरेजर भी रख लेना ताकि अगर कुछ गलती हो जाए तो उसको करेक्ट कर लेना। सो, चलो बहुत हो गई बातें, तो चलो फाइनली अभी इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, देखते हैं locus के बारे में। तो सबसे पहले तो हम बात कर लेते हैं locus वर्ड के meaning की। तो यहाँ पे सबसे पहले सामान को हटाते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे कि locus होता क्या है एक्चुअली। सो यहाँ पे Definition हमारा है the locus of a point is the path traced out by the point. अब ज्योमेट्री में हमें ये पता है कि जितने भी फिगर्स होते हैं, चाहे वो लाइन हो या फिर एक कर्व हो, वो सारे के सारे एक पॉइंट से मिलके ही बने होते हैं। अगर इससे पहले ये बात नहीं पता थी तो अब जान लो कि जो एक पॉइंट होता है, जैसे मान लो ये एक पॉइंट है, सो ये पॉइंट तुम्हारा बेसिक होता है ज्योमेट्री में, मतलब यही एक पॉइंट मिल मिल के कई सारी चीज़ें बना सकता है। जैसे मान लो यही सारे पॉइंट्स हमने एक स्ट्रेट लाइन में ले लिए इस तरह, तो ये क्या बना लेगा, ये एक स्ट्रेट लाइन इस तरह फॉर्म कर लेगा। तुम कई सारे पॉइंट्स एक स्ट्रेट लाइन में इस तरह ले सकते हो एंड ये एक लाइन क्रिएट कर सकते हैं यहाँ पे। सो छोटे छोटे पॉइंट्स मिलके कुछ भी बना सकते हैं। और देखो जैसे मान लो यही हमने पॉइंट्स एक कर्व फॉर्म में इस तरह ले लिए, इस तरह कर्व के फॉर्म में ले लिए, then ये पॉइंट मिलके क्या बना लेंगे, एक कर्व बना लेंगे। सो पॉइंट कई सारे मिलके कुछ एक पाथ ट्रेस आउट कर सकते हैं and that path is known as locus. इसी पाथ को locus बोला जाता है। तो यही सिंपल सा Definition है। अब वो एक स्ट्रेट लाइन भी हो सकता है, वो एक कर्व भी हो सकता है, राइट। सो हमारे कोर्स में कर्व का भी locus है और एक स्ट्रेट लाइन वाला भी locus है। तो चलो अभी देखते हैं हमारा locus का सबसे पहला थ्योरम जो कि हमारे कोर्स में है। बहुत ही सिंपल सा थ्योरम है, इसको देखते हैं अभी। So theorem number 1 is the locus of a point at a fixed distance from a fixed point is a circle with the fixed point as center and the fixed distance as radius. तो जो पहला हमारा थ्योरम है वो बेसिकली सर्किल के लिए है। तो सर्किल के केस में क्या होता है, सर्किल में हमारा एक सेंटर पॉइंट होता है। तो यहाँ पे इसको थोड़ा मैं प्रिसाइज तरीके से बनाऊंगा। यहाँ पे एक हमारा सेंटर पॉइंट है ये, दिस इज द सेंटर, यहाँ पे लिख देता हूँ मैं सेंटर। एंड इसको मैं कंपास की हेल्प से बनाऊंगा ताकि तुम्हें ज़्यादा एक्यूरेटली समझ में आए कि यहाँ पे किस थ्योरम की बात हो रही है, मतलब थ्योरम क्या एक्सप्लेन कर रही है ये चीज़। तो यहाँ पे मान लो ये हमारा कंपास है, इसको मैं सेट कर लेता हूँ थोड़ा सा। मान लेते हैं कुछ डिस्टेंस हमने मान लो ले लिया, मेजर करने की ज़रूरत अभी नहीं है। मान लेते हैं हमने यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस मेजर कर लिया। चलो मेजर कर ही लेते हैं, है ना, ज़्यादा एक्यूरेट हो जाएगा। तो यहाँ पे हम नाप लेते हैं कितने radius का हमें सर्कल बनाना है। यहाँ सेंटर पे मैंने जीरो मार्क को रखा है, देन उसके बाद में हम यहाँ पे फाइव सेंटीमीटर मान लो इसको मेजर कर लेते हैं। पाँच सेंटीमीटर देखो मैंने यहाँ पे मार्किंग ले लिया, राइट, थोड़ा सा और एक्यूरेट पाँच सेंटीमीटर हमने यहाँ पे एग्जैक्ट ले लिया। अब यहाँ पे अगर इस सेंटर पे रख के हम यहाँ पे सर्कल ड्रॉ करें इस तरह कुछ, तो ये हमारा एक प्रॉपर देखो सर्कल बन के आ गया है, जिसका radius कितना है, इसका radius है हमारा फाइव सेंटीमीटर्स। तो five centimetre is the radius of this circle. तो अब इस सर्कल को बनाने का मतलब क्या है, अब जरा इस Definition को जरा दोबारा ध्यान से पढ़ो, समझ में आ जाएगा। The locus of a point, मान लो ये एक पॉइंट था यहाँ पे, ये बाहर वाला एक पॉइंट था, इस पॉइंट का locus, the locus of a point at a fixed distance from a fixed point, ये जो अंदर वाला है this is a fixed point, fixed point मतलब ये नहीं चलेगा कहीं, this is a fixed point and ये अपनी जगह फिक्स रहता है, जो सेंटर वाला पॉइंट होता है ये अपनी जगह फिक्स है। हमने इससे एक पर्टिकुलर फिक्स डिस्टेंस पे एक पॉइंट लिया एंड then इस पॉइंट को मूव कराया। अब ये पॉइंट मूव होगा, फिर ये पॉइंट यहाँ आएगा, फिर यहाँ आएगा, फिर यहाँ आएगा एंड होते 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 हर जगह घूमता हुआ जाएगा चारों तरफ। तो बेसिकली इस पॉइंट का जो पाथ ट्रेस्ड आउट होगा वो कैसा बन के आएगा, वो एक सर्कल बन के आएगा। तो एक आसान सी चीज़ है, उसको कहने का तरीका बस यहाँ पे चेंज हो गया है कि एक हमने पॉइंट लिया, एक फिक्स पॉइंट है सेंटर वाला, उससे फिक्स्ड वाले डिस्टेंस पे यानी कि एक रेडियल डिस्टेंस पे हमने एक दूसरा पॉइंट लिया और उस पॉइंट को जब हम चारों तरफ मूव करा रहे हैं, जैसे हमने यहाँ पे कंपास लिया था फिक्स करके, तो एक पॉइंट तो सेंटर पे जहाँ नीडल होता है वहां पे है, और ये जो पेंसिल जहाँ पे, ये तुम्हारा वेरिएबल पॉइंट है या मूविंग पॉइंट है, एंड जो पाथ ये ट्रेस आउट करता है, ये पाथ क्या बन के आता है, ये एक सर्कल बन के आता है। तो यही जो तुम्हारा सर्कुलर पाथ है, this is the locus of a point at a fixed distance from a fixed point, and ये क्या होता है, this is a circle with fixed point as the centre and fixed distance as the radius. यही जो फिक्स्ड डिस्टेंस है ये तुम्हारा radius हो जाता है। तो इतना तो सिंपल है, सर्कल बनाना तो सबको आता है। कैसे बनाना होता है, कंपास से। जो सेंटर वाला पॉइंट है वहां पे ये नीडल रखा जाएगा, देख लो यहाँ पे, यहाँ पे तुम इस नीडल को रखोगे एंड जितना डिस्टेंस तुम्हें सेट करना होगा इस स्केल की मदद से हम यहाँ पे डिस्टेंस ले लेंगे radius का। इसको हमेशा नीडल को जीरो मार्क पे रख के हम पेंसिल को मूव करके जितना भी radius हमें क्वेश्चन में दिया होगा वो हम यहाँ पे सेट कर सकते हैं और फिर उसी radius का हम सर्कल बना देंगे। अब यह है बहुत आसान चीज़, बट बच्चों को पता नहीं क्यों locus चैप्टर टफ लगता है, बट सिंपल सी चीज़ है, बस कॉन्सेप्ट्स हैं। अगर कॉन्सेप्ट समझ जाओगे तो कैसा भी कंस्ट्रक्शन करने के लिए आ जाए वो तुम आराम से कर लोगे। आई होप पहला यहाँ पे थ्योरम समझ में आ गया होगा सभी लोग को। अब इसके बाद हम बढ़ते हैं आगे एंड अभी देखते हैं अपना सेकेंड थ्योरम। नेक्स्ट थ्योरम की बात करते हैं, थ्योरम नंबर टू। देखो, so theorem two is the locus of a point equidistant from two intersecting lines is a bisector of the angles between the lines. तो अब हम एंगुलर bisector की बात करने वाले हैं। ये क्या होता है तो समझते हैं। यहाँ पे है locus of a point equidistance from intersecting lines, from two intersecting lines. So यहाँ पे दो intersecting lines पहले हम बना लेते हैं। सो intersecting lines, एक लाइन मान लेते हैं हमारी ये है, समझना ध्यान से, एक लाइन मान लो यहाँ पे मैंने बना दी इस तरह, This is line number one, इसकी लेंथ से अभी हमें कोई मतलब नहीं है। और दूसरी लाइन मान लो मैंने बना दी ऐसे कुछ, तो ये हमारी दो लाइंस हो गई। यहाँ पे इस लाइन का नाम मैं दे देता हूँ ए बी एंड इस वाली लाइन का बी सी नाम हो गया। तो ये दो लाइंस हैं। सो यहाँ पे जल्दी से मैं तुम लोग को एंगुलर bisector बनाने का भी तरीका बता देता हूँ। इसको याद रखने का तरीका यही है कि जब भी तुमसे लाइन से equidistant पे locus बनाने के लिए कहेगा, locus of a point equidistant from two intersecting lines, तो समझ जाना कि वहां पे एंगुलर bisector ही तुम्हें बनाना है। तो कैसे बनाते हैं वो जल्दी से देख लेते हैं। जहां पे भी तुम्हारी वो दोनों लाइंस इंटरसेक्ट कर रही होंगी या कट कर रही होंगी, वहां पे नीडल को रख के सबसे पहले हम एक एंगल वाला आर्क बना लेते हैं, सिंपल इस तरह। ये एंगल का आर्क हो गया, ठीक है। अब उसके बाद ये आर्क जहां जहां इन दोनों लाइंस को टच करेगा, एक बार इस वाले पॉइंट पे नीडल को रख के एक दूसरा आर्क ऐसे बना लेंगे। उसके बाद जहां पे ये आर्क ने दूसरी लाइन को टच किया था, कट किया था, वहां पे नीडल को रख के एक और आर्क लगा लेंगे इस तरह। तो ये जो सेकेंडरी आर्क्स आपस में जहां पे कट कर रही हैं, यही हमारा हो जाएगा point of intersection of these arcs, and यहां से हम लाइन वाले पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन को ज्वाइन कर देंगे इस तरह। तो ये बन जाएगा कुछ ऐसे। देखो दोनों लाइंस यहाँ पे आपस में कट कर रही थी और जो दोनों आर्क हमने बनाई है वो यहाँ पे कहीं कट कर रही हैं, तो दोनों को हम ज्वाइन कर देंगे इस तरह, एंड ये हमारा बन जाएगा angular bisector. This line is angular bisector. So यही हो जाता है एंगुलर bisector. एंगुलर bisector नाम से पता लग रहा है ये हमारे मेन इस बड़े वाले एंगल को दो बराबर बराबर हिस्सों में बांट रहा होगा। मतलब कि जैसे मान लो ये बड़ा वाला एंगल अगर हमारा 60 डिग्री का है तो ये लाइन क्या करेगी, इस बड़े एंगल 60 डिग्री को ये 30 30 में आपस में बराबर बांट देगी, ठीक है। मान लो ये अगर हमारा 50 डिग्री होता तो ये 25 25 डिग्री में बढ़ जाता। सो एंगुलर bisector हमारे बड़े वाले एंगल को दो बराबर पार्ट्स में बांट देता है। नाम से ही पता लग रहा है एंगल को बाइसेक्ट करने वाली लाइन। तो जब भी दो लाइंस से equidistant तुम्हें locus बनाना होगा तो याद रखना वो हमेशा होता है एंगुलर bisector. अब हम बात करते हैं अपने नेक्स्ट थ्योरम की, जो कि लास्ट थ्योरम है हमारा। हमारे सिलेबस में सिर्फ तीन Theorems हैं। सो थर्ड हमारी थ्योरम है the locus of a point equidistance from two points is the perpendicular bisector of the line joining the points. So यहाँ पे अब हमें बनाना है locus of point equidistant from two given points. समझना ध्यान से, देखो मान लेते हैं एक हमारा पॉइंट ए है, इसको ए पॉइंट मान लेते हैं, एंड एक पहले मैं लाइन खींच लेता हूं तब दूसरा पॉइंट यहाँ पे मानूंगा। तो यहाँ पे हम एक लाइन खींच लेते हैं, लाइन ड्रॉ कर लेते हैं इस तरह, एंड ये हमारा हो जाएगा दूसरा पॉइंट इस एंड पे, इसको हम मान लेते हैं बी पॉइंट, ठीक है। तो यहाँ पे हमसे थ्योरम में क्या कहा गया उसको पढ़ते हैं। The locus of a point equidistant from the two points. So इन दो पॉइंट्स ए और बी से equidistant हमें एक locus बनाना है, मतलब पाथ ट्रेस आउट करना है। देखो Equidistant के लिए क्या करोगे, बी पे नीडल को रखेंगे एंड हाफ से थोड़ा सा ज्यादा कंपास को हम सेट कर लेंगे। हाफ से थोड़ा सा ज्यादा, कम करोगे तो आर्क कट आउट नहीं करते हैं। हाफ से थोड़ा सा ज्यादा इसको सेट किया जाएगा। फिर इस तरह एक आर्क ऊपर लगा देंगे बी से और एक आर्क नीचे लगा देंगे बी पे रखे हुए। फिर उसके बाद यही काम ए पे रख के करेंगे। ए पे नीडल को हमने रखा एग्जैक्ट और उसके बाद में सेम वही काम, एक आर्क ऊपर की तरफ इस तरह लगाया एंड एक आर्क यहाँ पे नीचे को लगाया। ये दोनों आर्क एक दूसरे को कट करने चाहिए। अब जहां पे ये दोनों आर्क कट करेंगे उन पॉइंट को हम ले लेंगे। एक पॉइंट देखो यहाँ पे आ गया और एक पॉइंट यहाँ पे आ गया और बस इन दोनों पॉइंट्स को हम ज्वाइन कर देंगे कुछ इस तरह। ये हो गया। सो यहाँ पे ये जो नया लाइन बन के आया है, this is perpendicular bisector. Perpendicular bisector का मतलब पहली बात तो ये बड़ी वाली लाइन हमारी ए बी वाली लाइन को हाफ दो पार्ट्स में ब्रेक कर रही है। मान लो ये ए बी वाली लाइन अगर सिक्स सेंटीमीटर की होगी तो ये थ्री थ्री सेंटीमीटर में डिवाइड हो जाएगी, है ना, हाफ बीस से डिवाइड हो जाएगी। तो ये perpendicular bisector है। परपेंडिकुलर क्यों? बिकॉज ये 90 डिग्री पे हमारी लाइन को कट कर रहा है। सो इसीलिए perpendicular bisector, बाइसेक्ट कर रहा है, दो बराबर हिस्सों में ब्रेक कर रहा है और परपेंडिकुलर है 90 डिग्री पे। तो सिंपल ये वाला थ्योरम किस चीज के लिए है? This is for perpendicular, this is for perpendicular bisector. So ये perpendicular bisector के लिए ये वाला थ्योरम है। सो आई होप ये वाला थ्योरम भी तुम लोगों को समझ में आया होगा एंड कैसे इसको बनाना है आई होप ये चीज समझ में आई होगी। Perpendicular bisector बनाने के लिए आएगा तो हमेशा ये equidistant फ्रॉम टू पॉइंट्स होगा। Equidistant फ्रॉम टू पॉइंट्स बोलेगा, समझ जाना कि ये तुम्हारा perpendicular bisector की बात हो रही है। फिर अगर equidistant फ्रॉम टू लाइंस बोलेगा, टू intersecting लाइंस कहेगा, तो उसका मतलब क्या हो जाएगा, वो एंगुलर bisector की बात कर रहा है, तब एंगुलर bisector हम बनाएंगे। फिर सर्किल कैसे बनाते हैं, ये तो तुम लोगों ने छोटे क्लासेस से ही सीखा हुआ है। यहाँ पे फिक्स पॉइंट पे नीडल को रखो, जितना radius लेना है सेट कर लो और सर्कल ड्रॉ कर दो। सो ये तीनों चीजों का, तीनों बेसिक्स का हम यूज करेंगे अभी आगे क्वेश्चंस पे जब हम कंस्ट्रक्शन करेंगे। सो बस यहाँ पे बेसिक्स सारे हो गए हैं। सो इसके बाद में अब हम क्वेश्चंस को करना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे सबसे फर्स्ट क्वेश्चन अभी हम लेते हैं अपना। सो यहाँ पे ये हमारा सबसे फर्स्ट क्वेश्चन है, इसको रीड करते हैं। So question number one is use ruler and compass. देखो यहाँ पे मेन चीज बताई गई है कि हमें सिर्फ रूलर का और कंपास का ही यूज करना है, कहीं से ही प्रोट्रैक्टर का हमें यूज नहीं करना है। आगे है construct a circle of radius 4.5 centimetre. तो सबसे पहला काम कंस्ट्रक्ट अ सर्किल, एक सर्किल बनाना है radius 4.5 सेंटीमीटर का। Draw a chord A B is equal to 6 centimetre. So सबसे पहला काम, सबसे फर्स्ट स्टेप ही हमारा क्या है कि हमें सिंपल से एक सर्किल बनाना है इतने radius का। तो जो सबसे पहला थ्योरम था हमारा वो सर्किल के ऊपर ही बेस्ड था एंड यहाँ पे हमें सर्किल ही ड्रॉ करना है। तो जल्दी से ड्रॉ कर लेते हैं 4.5 सेंटीमीटर radius का सर्किल। तो उसके लिए हमें यहाँ पे 4.5 सेंटीमीटर पहले कंपास को सेट करना पड़ेगा। तो सेट कर लेते हैं। देखो सेट कैसे करना है, सबसे पहले नीडल को हम रखेंगे जीरो मार्क पे और उसके बाद में 4.5 सेंटीमीटर हमें लेना है radius, तो 4.5 हम कंपास को इस तरह सेट कर लेंगे। देख लो पेंसिल तुम्हारा 4.5 मार्क पे एग्जैक्ट आना चाहिए और नीडल जीरो मार्क पे आना चाहिए। तो 4.5 सेट हो गया radius. अब बस इसको बिना डिस्टर्ब किए हम सिंपल से एक सर्किल बना देंगे। चलो बनाते हैं।
तो यहाँ पे थोड़ा सा मैं इसको ऊपर शिफ्ट करूंगा, यहाँ पे नीडल को ऐसे रखा सेंटर पे एंड उसके बाद में हमें बस एक सर्किल ड्रॉ कर देना है, तो उस पर सर्किल ड्रॉ कर देंगे यहाँ पे। थोड़ा सा यहाँ पे प्रैक्टिस की ज़रूरत है। एंड ये देखो एक फ्लो में मैंने सर्किल बना दिया है और दूसरी बार मैं इसको थोड़ा सा डार्क कर दूंगा। तो ये हमारा बन गया सर्किल। इसका सेंटर यहाँ पे है, एकदम यहाँ पे नीडल जहाँ भुका है ये हमारा सेंटर हो गया। एंड इसका radius कितना हो गया, 4.5 सेंटीमीटर, जो कि हमसे कहा गया था, ठीक है। फिर आगे बोला गया है draw a chord A B is equal to 6 centimetre. Then हमें इसी सर्किल में कॉर्ड बनानी है 6 सेंटीमीटर की, A B is equal to 6 centimetre की कॉर्ड बनेगी। तो कॉर्ड के लिए क्या करोगे, यही स्केल लो। कॉर्ड क्या होती है, सर्किल के अंदर एक लाइन बनानी होती है radius और डायमीटर के अलावा, वो होती है कॉर्ड। डायमीटर के अलावा जितनी भी लाइंस तुम्हारी बनेंगी वो कॉर्ड होती हैं। तो 6 सेंटीमीटर लंबी कॉर्ड बनानी है, तो बना लेते हैं। स्केल को ऐसे रखो कि यहाँ पे 6 सेंटीमीटर तुम्हारा कवर हो जाए, ठीक है। तो ऐसे बनाएंगे जहाँ पे जीरो मार्क यहाँ टच कर रहा हो और 6 सेंटीमीटर यहाँ टच कर रहा हो, यही हमारा हो जाएगा 6 सेंटीमीटर लंबा कॉर्ड। ऐसे भी कर सकते हो या फिर एक काम कर सकते हो, एक पॉइंट यहाँ पे मार्क करके आर्क लगा के भी यही काम कर सकते हो, वैसे भी किया जा सकता है, बट मैं डायरेक्टली यहाँ पे करूंगा। 6 सेंटीमीटर लंबी कॉर्ड बनानी है, सिंपल ऐसे बन जाएगी। देखो यहाँ जीरो मार्क पे इस तरह शुरू किया एंड उसके बाद में 6 सेंटीमीटर तक हमने यहाँ पे कॉर्ड बना ली। अगर इस तरह नहीं करना है तो एक काम कर सकते हो, देखो यहाँ पे क्या करो, 6 सेंटीमीटर सेट कर लो कंपास को इस तरह, ये सेट हो गया 6 सेंटीमीटर पे। उसके बाद में एक पॉइंट यहाँ पे रखो नीडल और उसके बाद में एक आर्क लगा लो। आर्क भी देखो यहीं कहीं लगेगी, तो एग्जैक्ट जहां पे आर्क लगेगी वहां तक हम बना लेंगे इसको। तो ये 6 सेंटीमीटर लंबा कॉर्ड ऐसे ही बन जाएगा, इस तरह भी कर सकते हो। अब इसके बाद आगे देखते हैं नेक्स्ट हमें क्या करना है। Next find the locus of points equidistant from A and B. अब वही काम देखो, ए और बी, यहाँ पे कॉर्ड हमारा ए बी है, तो ये पॉइंट हमारा हो गया ए एंड ये पॉइंट हमारा हो गया B. Now first we have to find the locus of points equidistant from A and B. A और बी से इक्विडिस्टेंस, ये दो पॉइंट हैं, इनसे equidistant अगर हम locus बनाएंगे तो क्या होगा, वो perpendicular bisector होगा इसका, सिंपल है। तो यहाँ पे बस अपना कंपास लो, हाफ से ज्यादा होना चाहिए डिस्टेंस, तो हाफ से थोड़ा सा ज्यादा बस डिस्टेंस तुमको लेना है एंड तुम्हारा काम हो जाएगा। तो हाफ से ज्यादा डिस्टेंस लिया, बस यहाँ पे आर्क लगा दो, एक आर्क ऊपर और एक आर्क नीचे। नीचे वाला आर्क यहाँ पे बन नहीं पाएगा तो थोड़ा सा मैं यहाँ पे इसको छोटा कर लेता हूँ, अब ठीक है। तो एक आर्क मैंने ऊपर लगाया, एक आर्क यहाँ नीचे लगा दिया। फिर यही काम यहाँ ए से करेंगे इस तरह, एक आर्क यहाँ ऊपर लगेगा और एक आर्क यहाँ नीचे लगेगा, ठीक है। तो दोनों जगह यहाँ पे जहाँ पे ही पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन हमारा होगा, दोनों पॉइंट्स को हम ज्वाइन कर देंगे एक लाइन से, यही हमारा क्या हो जाएगा, this will be our perpendicular bisector. ये ऊपर वाला आर्क एक्स्ट्रा लंबा था तो इसको मैं हटा देता हूँ, बस यहाँ पे इन दोनों पॉइंट्स को ज्वाइन कर देंगे, यही हमारा perpendicular bisector बन गया। ये मैंने तुम्हें थ्योरम में भी समझाया था कैसे बनाना है।
तो आई होप ये चीज़ समझ में आई होगी सब लोग को, ना समझ में हो तो नीचे कमेंट्स में लिख के जरूर से बता देना। चलो अब यहाँ पे देखो ये बन गया हमारा perpendicular bisector. तो पहला वाला काम हमारा हो गया, find the locus of points equidistant from A and B. A और बी से equidistant का हमने locus बना दिया, यानी perpendicular bisector बना दिया है। फिर आगे क्या है, mark the point where it meets the circle D. तो इस पॉइंट को हमें मार्क करना है और इसको पॉइंट को हमें डी मार्क करना है, तो ये हो जाएगा डी। ठीक है, इतना हमसे बोला गया था तो हमने कर दिया। फिर आगे join A D and find the locus of points which are equidistant from A D and A B. तो यहाँ पे हमें ए डी को ज्वाइन करना है, ए और डी को ज्वाइन करना है, तो इसको ज्वाइन कर देते हैं जल्दी से। ए और डी को ज्वाइन करना है बाय अ लाइन, तो ए और डी को ज्वाइन कर दूंगा मैं इस तरह। ये हो गया ए और डी ज्वाइन। ठीक है, जो जो हमसे स्टेप कहा जा रहा है मैं वो सही कर रहा हूँ। So join A D and find the locus of points which are equidistant from A D and A B. Now A D and A B क्या है, ये दोनों लाइंस हैं। सो जब लाइंस से equidistant हम एक locus ऑफ पॉइंट्स बताते हैं तो वो क्या होता है, वो एंगुलर bisector होता है। ये तुम्हारा लाइंस से equidistant है ना, equidistant from A D and A B, so this will be angular bisector. So यहाँ पे इस वाली लाइन का और इस वाली लाइन का एंगुलर bisector बताना है। तो चलो यहाँ पे ए डी और ए बी का एंगुलर bisector बना लेते हैं। सो एंगुलर bisector बनाने के लिए हमें यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले जहाँ पे हमारा लाइंस का इंटरसेक्शन है वहाँ पे हम रखेंगे नीडल को और एक हम एंगल ऐसे बना लेंगे आर्क इस तरह। ठीक है, ये बन गई आर्क एंगल वाली। उसके बाद में ये आर्क जहां पे भी हमारी दोनों लाइंस को कट कर रही है वहां पे एक बार रखेंगे इस जगह पे, ये हो गया। फिर उसके बाद एक आर्क ऐसे ड्रॉ कर देंगे। फिर वही सेम काम अब इस वाले पॉइंट पे जहां ये आर्क दूसरी लाइन को कट कर रही थी यहाँ पे नीडल को रखेंगे एंड then इस आर्क को इस तरह कंप्लीट कर देंगे। अब ये दोनों आर्क्स जहां पे कट कर रही हैं, थोड़ा सा ध्यान से देखोगे, इसको मैं थोड़ा सा जूम करूंगा, ध्यान से देखोगे इस तरह, तो जहां पे ये दोनों आर्क्स एक दूसरे को कट कर रही हैं जिस पॉइंट पे, यहां से हम ड्रॉ कर देंगे पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन की तरफ एक लाइन, यही हमारी क्या हो जाएगी, this line will be our angular bisector. यही हमारी एंगुलर bisector वाली लाइन बनके तैयार हो गई। इसको थोड़ा सा आगे तक मैं ड्रॉ कर दूंगा इस तरह, यही हो जाएगी हमारी एंगुलर bisector. ठीक है, तो आई होप समझ में आया होगा, ये बन गया हमारा एंगुलर bisector. नाउ आगे देखते हैं, नाउ जॉइन ए डी, ये तो हो गया, join A D and find the locus of points which are equidistant from A D and A B. ये तो हमने बना दिया angular bisector. Mark the point where it meets the circle as C. तो जहां पे ये वाली लाइन हमारे सर्कल को मीट कर रही है इसको सी मार्क कर देना है। तो ये वाला पॉइंट जहां पे ये सर्कल को मीट कर रही है इसको हमने मार्क कर दिया सी। जो जो क्वेश्चन कह रहा था वही मैं स्टेप बाय स्टेप कर रहा हूँ। तो सेकंड वाला पार्ट भी हमने कवर कर लिया है। नेक्स्ट आते हैं, इसके बाद हमने सी पॉइंट देखो मार्क कर दिया। फिर आगे join B C and C D. So B C और सी डी को हमें ज्वाइन करना है, तो बी सी और सी डी इन दोनों को ज्वाइन कर देंगे बस। तो यहाँ पे बी सी, थोड़ा सा मैं इसको बड़ा कर देता हूँ, तो बी सी और सी डी को हमें ज्वाइन करना है, ध्यान देना। यहाँ पे बी और सी पॉइंट को ज्वाइन कर देंगे इस तरह, ये हो गया, एंड सी और डी पॉइंट को ज्वाइन कर देंगे इस तरह, ये सी और डी को हमने ज्वाइन कर दिया, ठीक है। तो ये हो गया बी सी और सी डी को हमने ज्वाइन कर दिया है। नेक्स्ट पार्ट देखते हैं इसके बाद। नाउ नेक्स्ट पार्ट हमारा है पार्ट नंबर थ्री, आगे measure and write down the length of side C D of the quadrilateral A B C D. So हमें मेजर करना है इसी लेंथ को, सी डी की लेंथ को मेजर करके लिख देना है सिंपल, ठीक है। बस यही लेंथ मेजर कर लेंगे, हमारा काम हो जाएगा। तो सी डी की लेंथ निकालते हैं जल्दी से। देखो कुछ यहाँ पे पॉइंट्स का आगे पीछे हो सकता है, उतना चल जाएगा, बट सी डी की लेंथ यहाँ पे कुछ कुछ एक्यूरेट आनी चाहिए हमारी। तो यहाँ पे सी डी की लेंथ कितनी हो जाएगी, देख लो यहाँ पे ध्यान से। सी डी की लेंथ अगर हम देखें तो यहाँ पे आ रहा है मेरे हिसाब से 1.6 आ रहा है, 1.6 सेंटीमीटर्स, देख लो, देखो ध्यान से 1.6 आ रहा है। मैंने जीरो मार्क पे डी पॉइंट पे जीरो मार्क रख दिया और यहाँ पे देख सकते हो 1.6 के आसपास आ रहा है, 5 से ऊपर है, 6 पे ये पॉइंट सी वाला आ रहा है। सो 1.6 सेंटीमीटर, ठीक है, 16 mm या फिर 1.6 सेंटीमीटर यहाँ पे सी डी की लेंथ है। तो C D is equal to आ जाएगा 1.6 सेंटीमीटर। लिख देते हैं आंसर। सो थर्ड पार्ट का आंसर हो जाएगा C D is equal to, C D is equal to 1.6 centimetre. अब ये जितना एक्यूरेट हम बनाएंगे उतना ज़्यादा एक्यूरेट ये हमारी लेंथ आएगी। एक दो पॉइंट का आगे पीछे चल जाता है, बट कोशिश करना ये ज़्यादा से ज़्यादा एक्यूरेट बनाओगे तभी ये लेंथ हमारी एग्जैक्ट निकल के आएगी। सो ये हमारा हो जाएगा कंप्लीट क्वेश्चन। एक बार देख लो इस क्वेश्चन को एंड आई होप तुम लोग को ये वाला क्वेश्चन अच्छे समझ में आया होगा एंड कैसे हमने इस क्वेश्चन का कंस्ट्रक्शन किया है वो भी अच्छे समझ में आ गया होगा। सो यहाँ पे हमारा क्वेश्चन तो कंप्लीट हो गया है, लेकिन इस क्वेश्चन को हम एक और तरीके से भी कर सकते हैं, तो वो भी मैं यहाँ पे तुमको बता देता हूँ ताकि कुछ कंफ्यूजन ना हो, बिकॉज कई बच्चे इसको थोड़ा सा अलग तरह से भी अटेम्प्ट कर सकते हैं। देखो यहाँ पे क्या बोला गया था, यहाँ पे mark the point where it meets the circle AD, जो ये हमने points equidistant from A and B, ये जो perpendicular bisector बनाया था, ये सर्किल पे जहां मीट कर रहा है वो हमने डी से मार्क करना था। लेकिन यहाँ पे कई बच्चे ये भी कर सकते हैं कि इस perpendicular bisector को हो सकता है उन्होंने ऊपर तक ड्रॉ किया हो, है ना, ज़्यादा लंबाई में इस तरह ड्रॉ किया हो, एंड जहाँ पे सर्किल को ये टच कर रहा हो, हो सकता है डी इधर ना मार्क करने की जगह उन्होंने यहाँ पे मार्क किया हो। तो यहाँ पे अगर डी को मार्क किया जाएगा तो चीज़ें थोड़ा सा बदल जाएंगी। क्या बदलेंगी वो भी मैं बता देता हूँ। देखो अगर हम डी को ऊपर की तरफ मार्क करते हैं तो यहाँ पे क्या है, ज्वाइन एडी, और उसके बाद एडी को अगर हम ज्वाइन करेंगे तो इस बार एडी हमारा ऊपर की तरफ ज्वाइन होगा कुछ इस तरह। ये मैं सेकंड वाला केस बता रहा हूँ, अगर डी को हम ऊपर बनाते हैं तो, तो ये हमारा एडी हो गया। देन हमसे क्या बोला गया है, that join AD and find the locus of points which are equidistant from AD and AB. तो एडी और एबी वाले एंगुलर bisector हमें बनाना पड़ेगा बेसिकली एडी और एबी का। तो ये हो जाएगा, यहाँ पे पहले एंगल बना देते हैं, थोड़ा सा इसको हम बड़ा कर लूंगा कंपास को।
इस तरह ये हम बना देते हैं एंगल। और उसके बाद में एंगुलर bisector के लिए एक बार जहाँ पे ये आर्क कट करेगी, एक बार ये बना लेंगे आर्क, और एक बार यहाँ पे रख के ये बना लेंगे आर्क। दोनों आर्क्स कट नहीं कर रही हैं तो ध्यान से रख के बनाएंगे ताकि कट कर जाएं। ये यहाँ पे कट कर रही हैं तो यहाँ पे इसको हम बना लेते हैं ऐसे। ये हो गया हमारा एंगुलर bisector एडी और एबी का, ठीक है। अब इस एंगुलर bisector, ये एंगुलर bisector जहां पे कट करेगा उसे हमें क्या मार्क करना था, mark the point where it meets the circle C, इसको सी मार्क करना था, ये सी हो जाता, ठीक है। और बस यहाँ पे बीसी और सीडी को ज्वाइन करना था, तो बीसी और सीडी को ज्वाइन कर देते हैं, बीसी और सीडी को ज्वाइन कर देते हैं। देन लास्ट केस में क्या बोला गया है हमसे, join BC and CD, measure and write down the length of side CD. तो अगर इस तरह से हम साइड सीडी की लेंथ मेजर करेंगे तो कितनी निकल के आएगी, देख लेते हैं। ये आएगी हमारी पूरा पूरा फाइव सेंटीमीटर निकल के आ रही है। तो यहाँ से देख सकते हो तुम लोग फाइव सेंटीमीटर सीडी की लेंथ निकल के आ रही है। तो तुम्हारे बोर्ड के सॉल्यूशन में भी दो आंसर्स हैं, एक तो फाइव सेंटीमीटर भी दिया गया है, लेकिन ये भी कहा गया है कि अगर किसी ने नीचे की तरफ सी और डी बनाया है तो वहां पे उसका लेंथ इतना भी आ सकता है वन पॉइंट फोर और प्लस माइनस थ्री। तो यहाँ पे अगर इस वाले केस से अगर सी डी निकालेंगे तो इससे सी डी का वैल्यू कितना आएगा, पूरा पूरा फाइव सेंटीमीटर। तो तुम कैसे बना सकते हो, ये ऊपर वाला तरीका भी चल जाएगा और नीचे वाला भी, दोनों मत बनाना, कोई एक बनाना इसमें, या तो ऊपर वाला इतना पोर्शन बना सकते हो या फिर ऐसे जो पहले मैंने बनाया था नीचे वाला पोर्शन ये भी तुम बना के कर सकते हो। दोनों ही आंसर सही है, ये भी सही है और ये भी सही है, ठीक है। सो आई होप ये पूरा क्वेश्चन तुम लोगों को समझ में आ गया होगा। अगर समझ में आया हो तो वीडियो को लाइक करो एंड इसके बाद बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ। सो नेक्स्ट अभी हम बनाने वाले हैं इस वाले क्वेश्चन को। सो देखते हैं यहाँ पे क्या है। So question number two, using ruler and compass only. So यहाँ पे भी रूलर और कंपास का ही सिर्फ इस्तेमाल करना है, प्रोट्रैक्टर का यूज नहीं करना है। कंस्ट्रक्ट अ सेमी सर्कल, यहाँ पे सेमी सर्कल हमें ड्रॉ करना होगा, पूरा सर्कल नहीं बनाना है। With diameter B C is equal to seven centimetre. तो सेवन सेंटीमीटर डायमीटर का हमें एक सर्कल बनाना है, मतलब सेमी सर्कल बनाना है, पूरा सर्कल नहीं ड्रॉ करना है। तो डायमीटर जितना होगा उसका हाफ ही radius होगा। तो यहाँ पे अगर seven centimetre is the diameter, then radius हमें कितना लेना होगा सेमी सर्कल का, the radius will be seven by two, that is equal to three point five centimetre. ये तुमको अपने आप से सोचना है कि तुमको डायमीटर दे रखा है, अब कंपास में डायमीटर तो सेट की नहीं जाती है, वहां सेट किया जाता है radius, तो radius हम थ्री पॉइंट फाइव निकाल लेंगे। सो बस यहाँ पे थ्री पॉइंट फाइव मेजर कर लो। कैसे मेजर करना है तरीका मैंने तुमको बताया हुआ है, दैट यहाँ पे जीरो मार्क पे रखेंगे नीडल को और उसके बाद में थ्री पॉइंट फाइव सेंटीमीटर पे हमें पेंसिल को ले जाना है, सेट करना है। तो यहाँ पे कंपास को ऐसे रखना कि स्मूथली ये बन पाए, इतना भी स्मूथ ना हो कि अपने आप ही ये आर्म मूव करने लगे, लेकिन इतना टाइट भी नहीं रखना है कंपास को कि तुम सेट ही ना कर पाओ थ्री पॉइंट फाइव। सो यहाँ पे ये थ्री पॉइंट फाइव सेंटीमीटर हमारा radius आ गया। तो बस अब यहाँ पे सेमी सर्कल बना देते हैं। तो सेमी सर्कल हमारा पूरा सर्कल नहीं होगा, ध्यान रखना, आधा ही सिर्फ बनाना है। ये हो जाएगा हमारा ऐसे, इस तरह, और फिर सेंटर से होती हुई हम एक लाइन खींच देंगे बस। अगर तुम चाहो तो पहले लाइन खींच के भी ये काम कर सकते थे, वो ज़्यादा अच्छा रहता मेरे हिसाब से। यहाँ पे ये हम लाइन खींच देंगे इस तरह, सेंटर से होती हुई लाइन जानी चाहिए, डायमीटर होनी चाहिए, ध्यान रखना है। सेंटर से होती हुई लाइन जाएगी इस तरह। ये हमारा हो गया सेमी सर्कल। जितना भी नीचे एक्स्ट्रा बनाओ वो तुम मिटा सकते हो, चाहे तो पहले लाइन खींच के उसके बाद इस सेमी सर्कल को ड्रॉ करते तब ज़्यादा अच्छा रहता। तो यहाँ पे सेमी सर्कल को मैं थोड़ा सा डार्क कर दूंगा, यहाँ से थोड़ा सा डार्क कर दूंगा ताकि तुम लोग को अच्छे से दिखाई दे। ठीक है, ये हमारा बन गया सेमी सर्कल। आगे क्वेश्चन देखते हैं क्या है। Locate a point A on the circumference of a semicircle such that A is equidistant from B and C. तो यहाँ पे B and C है क्या? ये जो हमने डायमीटर बनाई है ये B and C, ये BC है diameter, this is our diameter. ठीक है, तो यहाँ पे हमसे कहा गया है कि locate a point A on the circumference of semicircle such that A is equidistant from B and C. अब B और C से equidistant एक लाइन बनाओगे, वो लाइन जहां से टच करती हुई जाएगी सर्कल को, वही पॉइंट हमारा A हो जाएगा। तो क्या करना है, perpendicular bisector बनाना है B और C पे रख के यहाँ पे। तो B और C पॉइंट पे एक बार C पे रखेंगे, और आर्क कैसे लगानी है तरीका मैंने बता दिया है। हमेशा आर्क के लिए हाफ से ज्यादा पे कंपास को सेट करना, आधे से कम करोगे तो आर्क कट ही नहीं करेंगे एक दूसरे से, थोड़ा सा ज्यादा आधे से रखेंगे इतना। तो बस यहाँ पे आर्क बना लो, एक आर्क बन जाएगी, थोड़ा सा और ज्यादा कर देते हैं, एक आर्क कहीं यहाँ पे बन जाएगी, ये हो गई आर्क एक, एक सेम इसी तरह नीचे बना लेंगे आर्क, ये हो गई दूसरी आर्क। फिर उसके बाद यही सेम काम बी पे रख के करेंगे, बी पे नीडल को रखा, एक आर्क ये बनी हमारी कट करती हुई, और एक आर्क नीचे बनेगी, यहाँ भी ये कट करेगी। ठीक है, दोनों आर्क ये बन गई। अब जहां पे आर्क का इंटरसेक्शन पॉइंट होगा यहाँ और यहाँ, यहाँ पे रख के स्केल को एक लाइन खींच देंगे इस तरह, यही हमारी हो जाएगी perpendicular bisector, जो कि हमेशा बी और सी से equidistant पे रहेगी। यही तो क्वेश्चन ने कहा था, locate a point A on the circumference of the semi circle. तो यही जो लाइन जहां से सर्कल के सरकमफ्रेंस को कट करती हुई गई, यही वहां पॉइंट ए हो जाएगा। तो ये कैसे हमें बनाना था, such that A is equidistant from A and B. जब कोई point equidistant from two points बनाया जाता है, तो ये थ्योरम नंबर थ्री है हमारी, क्या हो जाती है वो, वही लाइन हमारी perpendicular bisector होती है। तो बस perpendicular bisector हमने बनाया है। फिर आगे है complete the cyclic quadrilateral ABCD such that D is equidistant from AB and BC. तो अब AB और BC का हमें एंगुलर bisector देखो बनाना है, हमें AB और BC से equidistant एक locus बनाना है, यानी कि वो एंगुलर bisector होगा। तो बस पहले AB और BC बनाओ, ये हो जाएगा AB लाइन, और उसके बाद A और C को ज्वाइन कर देंगे तो वो हो जाएगी AC।
D is equidistant from A B and B C. अब हमें ए बी और बी सी दो लाइन से equidistant एक पॉइंट का locus बताना है। तो दो लाइन से जब equidistant होता है तो वो क्या होता है, वो एंगुलर bisector होता है। कौन कौन सी लाइन का है, ए बी और बी सी, यानी कि ए बी और बी सी इन दोनों लाइंस का एंगुलर bisector, यानी कि ये जो एंगल है इसका हमें एंगुलर bisector बना देना है। कैसे एंगुलर bisector बनाते हैं देख लो। यहाँ पे जिस पॉइंट पे ये दोनों लाइंस ए बी और बी सी आपस में इंटरसेक्ट कर रही हैं, यहाँ पे कर रही हैं, यहाँ पे हम रखेंगे नीडल को, उसके बाद में आर्क लगाएंगे जहाँ पे ये दोनों लाइंस पे ये आर्क कट करती हुई जा सके। तो इस तरह मैं आर्क लगा दूंगा, ध्यान देना। यहाँ पे नीडल को रखा और इस तरह हम आर्क लगा देंगे, ये ये एंगल की आर्क हो गई। अब ये आर्क जहाँ जहाँ कट करती हुई गई है इन दोनों लाइंस को, पहले यहाँ पे नीडल को रखेंगे इस जगह पे, एंड उसके बाद में एक आर्क लगा देंगे यहाँ पे। फिर वही सेम काम इसके लिए करेंगे, यहाँ पे नीडल को रखा और आर्क लगा दिया यहाँ पे। तो बस इसको कंप्लीट कर लेता हूँ मैं सही से। यहाँ पे भी आर्क को कट कराना है तो ये आर्क यहाँ तक मैं एक्सटेंड कर दूंगा। तो बस जहाँ पे दोनों आर्क ये कट कर रही हैं वहाँ से जहाँ पे हमारी लाइंस कट कर रही थी यहाँ से इस दोनों लाइन को ज्वाइन कर दो, यही हमारा बन जाएगा angular bisector of line A B and B C. ये हो गया हमारा एंगुलर bisector, ठीक है, ये बन गया एंगुलर bisector. अब इसके बाद में हमसे क्या कहा गया है, complete the cyclic quadrilateral A B C D such that D is equidistant from A B and B C. अब ये जो पॉइंट है ये हमारा डी पॉइंट यहाँ पे बन के आएगा कहीं जहाँ पे सर्कल से टच कर रहा है। बस उसके बाद में हमसे कहा है complete the cyclic quadrilateral A B C D, A B C D को पूरा कंप्लीट कर दो। ए बी ज्वाइंट है, बी सी ज्वाइंट है, सी और डी को ज्वाइन कर देंगे और ए और डी को ज्वाइन कर देंगे। तो पहले सी और डी को ज्वाइन करते हैं इस तरह, ये हो गया सी डी, और उसके बाद में ए और डी को ज्वाइन करेंगे इस तरह, ये हो जाएगा हमारा ए डी, ठीक है। तो ये हमारा बन गया कंप्लीट साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल एंड यही चीज़ हमें यहाँ पे करनी थी। उसके बाद में हमसे एक और चीज़ कही गई है that measure angle A D C and write it down. अब हमें मेजर करना है एंगल ए डी सी को एंड मेजर करने के लिए यहाँ पे हमें प्रोट्रैक्टर का यूज़ करना पड़ेगा। सो, अभी यहाँ पे मेरे पास प्रोट्रैक्टर नहीं है इस समय, बट हाँ इसको अगर तुम मेजर करोगे तो इसके आंसर से तुम मैच कर लेना। इसका एंगल जो आएगा एंगल ए डी सी वो अप्रॉक्सीमेटली 135 डिग्री के आसपास आएगा, एक दो डिग्री ऊपर नीचे चल जाता है बट अप्रॉक्सीमेटली इतना लगभग आना चाहिए, ठीक है। सो आई होप ये वाला क्वेश्चन भी तुम लोगों को समझ में आ गया होगा। समझ में आ गया हो तो इसके बाद हम लोग बढ़ते हैं अभी अगले क्वेश्चन की तरफ। सो, सो अभी हम इस क्वेश्चन को देखते हैं, रीड करते हैं इसको, क्वेश्चन नंबर थ्री को। Using ruler and compass only, अब इसकी तो आदत पड़ गई होगी तुमको पढ़ने की। आगे है construct triangle A B C such that B C is equal to 5 centimetre and A B is equal to 6.5 centimetre and angle A B C is 120। So यहाँ पे हमें ये ट्रायंगल बनाना है सबसे पहले। तो यहाँ पे जो भी साइड हमारा सबसे बड़ा होता है उसको हम बेस वाला साइड लेते हैं। तो यहाँ पे हमारा ए बी वाला साइड सबसे ज़्यादा बड़ा है तो 6.5 को मैं नीचे बनाऊंगा इस तरह, ध्यान देना है इसको बनाने का तरीकों को। तो यहाँ पे ए बी को मैं नीचे बनाऊंगा इस तरह। सो यहाँ पे 6.5 सेंटीमीटर हम मेजर कर लेते हैं, यहाँ तक आएगा 6.5 सेंटीमीटर और इसको हम बना लेते हैं।
ये हो गया हमारा 6.5 सेंटीमीटर की लाइन, ये हमारी हो जाएगी ए बी, ठीक है, ये हो गया A B is equal to 6.5 centimetre. Then इसके बाद में हमसे कहा गया है that B C is equal to 5 centimetre and angle A B C is 120 degree. तो बी सी को 5 सेंटीमीटर लेना है। अब हम ट्रायंगल ऐसे ही तो 5 सेंटीमीटर लेके बना नहीं सकते, तो ये लेने के लिए, ये बनाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, 5 सेंटीमीटर का आर्क इस ब्रह्मास्त्र में यानी कि इस कंपास में लेना पड़ेगा। तो यहाँ पे हम 0 पे सेट करेंगे नीडल को और 5 सेंटीमीटर पे अपनी पेंसिल को लेके आएंगे, पेंसिल की नीडल को, ठीक है। और उसके बाद पे 5 सेंटीमीटर पे आर्क लगा देंगे इस तरह पूरे पे, बी पे नीडल को रखेंगे इस तरह एंड उसके बाद में आर्क लगाएंगे ताकि बी से 5 सेंटीमीटर दूर ही हमारी लाइन बनके तैयार हो। ये हो गया, ठीक है। अब इसके बाद हमें ए बी सी वाला एंगल 120 डिग्री लेना है, देखो ऊपर लिखा हुआ है। तो यहाँ पे 120 डिग्री एंगल बनाने के लिए, एंगल बनाने का तरीका देखो क्या होता है, एक बार बी पे रख के ऐसे लगा दिया पूरा आर्क। अब क्या करोगे, ए वाले पॉइंट पे रख के बनाओगे, ए वाले पॉइंट पे रख के ऐसे बनाओगे तो ये जो पहला आर्क होता है ये तुम्हारा 60 डिग्री का होता है, ये 60 डिग्री के लिए बन गया। अब इसके बाद इस वाले पॉइंट पे रख के जब दूसरा आर्क लगाओगे वो तुम्हारा बन के आएगा 120 डिग्री। अब ये एक नई चीज़ है, ये थोड़ा समझ लेना ध्यान से। यहाँ पे जब पहला आर्क लगाया ये 60 डिग्री के लिए हुआ, मतलब अगर इसको इसको ज्वाइन कर देंगे 60 डिग्री का एंगल बनेगा। एंड इस पॉइंट पे नीडल को रख के जब दूसरा आर्क लगाते हैं तो ये तुम्हारा 120 डिग्री का होता है, मतलब यहाँ से बी पे लाइन अगर खींचेंगे तो ये तुम्हारा 120 डिग्री एंगल बन के आ जाता है। तो ये बिना प्रोट्रैक्टर के हम एंगल इस तरह बनाते हैं। तो इसको मैं ज़रा आर्क कंप्लीट कर देता हूँ इस तरह। तो देख लो जहाँ पे आर्क तुम्हारी कट कर रही है वहां से इसको ज्वाइन कर दो, बस आगे तक लाइन नहीं खींचनी है, एग्जैक्ट जहाँ पे पॉइंट तुम्हारा इंटरसेक्शन हो रहा है दोनों आर्क्स का वहीं तक हम बस खींचेंगे लाइन को। तो ये हमारा हो जाएगा ये इस तरह। तो ये पॉइंट हमारा आ गया क्या, सी पॉइंट, ये मिल गया। अब उसके बाद में ट्रायंगल बनाने के लिए ए बी सी ये कंप्लीट कर दो, ए और सी को भी इस तरह ज्वाइन कर दो, ये बन जाएगा हमारा ट्रायंगल ए बी सी। तो एक काम तो हमारा हो गया शुरुआत वाला, using a ruler and compass only construct triangle A B C such that B C is equal to 5 centimetre, A B is equal to 6.5। तो ए बी पहले बनाया, फिर एक आर्क लगाया 5 सेंटीमीटर का, एंड देन उसके बाद एंगल ए बी सी 120 डिग्री था, ये हमने 120 वाले आर्क पे ऐसे ज्वाइन कर दिया, तो ये हमारा एंगल ए बी सी आ गया 120 डिग्री, ये है हमारा। अब इसके बाद फर्स्ट पार्ट देखते हैं। Now construct a circumcircle of triangle A B C. अब हमें एक सरकम सर्कल बनाना है, किसका, ट्रायंगल ए बी सी का। अब यहाँ पे हम सरकम सर्कल कैसे ड्रॉ करेंगे इसको समझने के लिए तुम्हें हमारा Constructions वाला वीडियो पहले जाके देखना पड़ेगा, उसको देखकर तब ये समझ पाओगे तुम कि Constructions किस तरह किए जाते हैं, बिकॉज जो मेन पार्ट था locus का वो तो हम समझ चुके हैं, बट जो कंस्ट्रक्शन वाली चीजें हैं वो मैंने उस वाले वीडियो में बताई हैं, बट यहाँ पे मैं दोबारा बता देता हूँ। देखो सरकम सर्कल बनाने के लिए हम क्या करते हैं, हमें यहाँ पे perpendicular बाइसेक्टर्स चाहिए होंगे दो साइड्स के। तो यहाँ सबसे पहले ये जो दोनों साइड्स हैं बी सी और ए बी, इनके perpendicular बाइसेक्टर्स बना लो। कैसे बनाओगे, पहले ए बी का perpendicular bisector बनाओ, तो हाफ से ज़्यादा ऐसे आर्क लगाना है, तो एक ये हो गया, ये ऊपर का तो आर्क लगा ही हुआ है ए और बी का, है कि नहीं, ए और बी के लिए ये वाला आर्क तो लगा ही हुआ है, नीचे एक आर्क लगा लो, ये perpendicular bisector ए बी का बनेगा। तो यहाँ पे ये हमारा बन गया ए बी का perpendicular bisector, एक ऐसी लाइन जो ए और बी को बराबर बीच से काट के जा रही है और परपेंडिकुलर लाइन है ये। ये हो गया perpendicular bisector of A B. अब इसी तरह perpendicular bisector बी सी का भी पहले बनाओ, तो बी सी का perpendicular bisector बनाने के लिए भी वही काम करना पड़ेगा। एक आर्क लगेगी किसके लिए, बी पे नीडल को रख के एक आर्क ऐसे लगाएंगे और एक आर्क लगा लेते हैं ऊपर यहाँ कहीं, ये तो लगी हुई है, ठीक है। मैं डिस्टेंस देखो बदल नहीं रहा हूँ ताकि आर्क सेम जगह पे ही लगे, ये वही बन जाएगा। उसके बाद में सी पे नीडल को रखेंगे और एक आर्क लगाएंगे ऐसे, तो ये तो यहीं पे लगेगा जहाँ पे हमारा पहले आर्क लगा था ये। और उसके बाद सी पे ही रखे रखे इसको मैं लगा लूँगा नीचे आर्क, जो कि यहाँ पे हमारी कट कर जाएगी, दिख रहा होगा तुम लोग को यहाँ पे, ये हो गया। तो इन दोनों लाइंस को जब हम ज्वाइन कर देंगे तो ये perpendicular bisector बन जाएगा किसका, ये बन जाएगा perpendicular bisector of BC. तो ये हमारी लाइन इस तरह कुछ बन जाएगी, ये हो गया। तो अब ये दोनों लाइंस जिस जगह पे टच कर रही हैं, जिस जगह पे ये दोनों लाइंस आपस में एक दूसरे को कट कर रही हैं, ये वाला पॉइंट, यही पॉइंट से हमें क्या करना है, सरकम सेंटर अपना ड्रॉ करना है, यही हमारे सर्कल का सेंटर हो जाएगा। तो बस यहाँ पे अपने नीडल को हम रखेंगे इस तरह, ये नीडल यहाँ पे रख दिया और उसके बाद में किसी भी एक पॉइंट, चाहे ए पे, चाहे बी पे, चाहे सी पे, ए बी सी किसी पे भी रखे, मैं ए पे रख दूंगा, रख के यहाँ पे हम सर्कल को ड्रॉ कर देंगे। यहाँ पे चेंज करने की जरूरत भी नहीं पड़ रही, देखो यहाँ पे बस नीडल को रखा, ए पे देखो रखा, एग्जैक्ट सही दूरी पे आ गया। तो बस यहाँ पे सरकम सर्कल बना दो। तो बस यहाँ पे सरकम सर्कल ड्रॉ करते हैं, जो कि कुछ इस तरह बन के आ भी जाएगा। कोशिश करना इसको एक ही बार में बनाना, एंड एक बार में बनता है तो बढ़िया सर्कल बनता है। ये हमारा यहाँ पे सरकम सर्कल बन के तैयार हो जाएगा। देन इसके बाद आगे देखते हैं आगे क्या करना है। Now we have to construct a cyclic quadrilateral ABCD such that D is equidistant from AB and BC. अब दो लाइन से equidistant हमें D बनाना है, तो लाइन से equidistant का मतलब होता है एंगुलर bisector. तो AB और BC पहले देखो कहाँ कहाँ है, ये है AB, ये है BC। तो AB और BC का एंगुलर bisector बना लो, वो इन दोनों लाइन से equidistant पे होगा। तो बस एंगुलर bisector बना लो, इसका आसान है। तो एंगुलर bisector के लिए थोड़ा सा इसको छोटा कर लेते हैं। पहले तो यहाँ पे एक एंगल ऐसे ड्रॉ करना पड़ेगा इस तरह, ये हो गया। फिर उसके बाद में यहाँ पे जिस जगह पे ये आर्क इसको कट कर रही है लाइन को, यहाँ पे नीडल रखेंगे, एक आर्क छोटा सा लगाएंगे ऐसे, थोड़ा सा इसको बड़ा कर लेते हैं यहाँ पे, और एक आर्क लगाएंगे नीडल को यहाँ पे रख के, जो कि कुछ ऐसे बन जाएगी। बस बन गया एंगुलर bisector. जहाँ पे दोनों लाइंस आपस में इंटरसेक्ट कर रही थी वहां से लो, और जहां पे तुमने आर्क्स को कट कराया है वहां पे वहां से एक लाइन क्रॉस करती हुई इस तरह बना दो, ये तुम्हारी हो जाएगी एंगुलर bisector, ठीक है। अब ये जहां पे तुम्हारे सर्किल को कट करेगी जाके लास्ट में, यही तुम्हारा पॉइंट क्या हो जाएगा, ये तुम्हारा पॉइंट हो जाएगा डी, बिकॉज यही हमसे बोला गया था such that D is equidistant from A B and B C, वही चीज है, ये तुम्हारा डी हो जाएगा, ठीक है। एंगुलर bisector के केस में पहले एंगुलर bisector बनाया और ये जहां पे सर्कमफ्रेंस को टच करेगा जाके वही हमारा डी हो जाएगा। जब भी लाइन से equidistant की बात करेगा हमेशा याद रखना it is talking of angular bisector, ये हमेशा एंगुलर bisector को बता रहा होता है, ये बात अपने दिमाग में रख लेना, कभी कंफ्यूजन नहीं होगा। जब भी लाइन से equidistant की बात करेगा तो एंगुलर bisector बनाना है तुम्हें। ये हो गया, ये पॉइंट डी हो गया। अब बस साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल एबीसीडी को कंप्लीट कर दो, एडी को जोड़ देते हैं इस तरह और सीडी को जोड़ देते हैं इस तरह, बस ये बन जाएगा हमारा इस तरह ABCD cyclic quadrilateral. So I hope ये वाला क्वेश्चन भी तुम लोग को समझ में आया होगा अच्छे से। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन मैं तुम लोग को होमवर्क के लिए दूंगा, क्वेश्चन नंबर फोर, एंड ये सब बच्चे मुझे करके हमारे Telegram चैनल पे मुझे सेंड करेंगे Alok सर वाईटी पे। तो ये हमारा हो गया कंप्लीट क्वेश्चन। अब क्वेश्चन नंबर फोर मैं तुम लोग को दे रहा हूँ एंड ये है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर। ये हमारा स्पेसिमेन क्वेश्चन पेपर का क्वेश्चन है एंड अगर तुम लोग ये नहीं कर पाओगे तो फिर मैं इस क्वेश्चन को अलग से भी करवा दूंगा, ठीक है। तो ये तुम लोग के लिए होमवर्क है, this is homework for you all and इसको करके सही बच्चे मुझे Telegram चैनल पे Alok सर वाईटी पे सेंड करेंगे। ये हमारा Telegram आईडी है, इस पे तुम सेंड कर सकते हो इस क्वेश्चन को सॉल्व करके। तो आई होप तुम लोग को ये पूरा वीडियो अच्छे समझ में आया होगा। सो, अगर वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक जरूर करना एंड इसी के साथ अब हम लोग मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए take care, see you and bye bye.